अगर आप अपने घर के लिए एक refrigerator लेने जा रहे हैं तो सेल्समैन आपसे कुछ ये सवाल ज़रूर पूछेगा कि आपका बजट क्या है, कितने कैपेसिटी यानी किस साइज़ का refrigerator लेना चाहेंगे, single door, double door, triple door या साइड बाई साइड में से कौन सा लेना चाहेंगे, फ्रोस्ट फ्री या डायरेक्ट कूल, इन्वर्टर या नॉन इन्वर्टर, और कौन से ब्रांड का refrigerator लेना चाहेंगे। तो सेल्समैन की ये सब बातें सुनकर हम और भी ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं और इसी कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैंने इस वीडियो को बनाया है। और साथ ही five best of best refrigerator का रिव्यू भी करने जा रहा हूँ, जो लॉन्ग लास्टिंग, अच्छी बिल्ड क्वालिटी और अच्छी कूलिंग परफॉर्मेंस देखने को मिलता है। और हमेशा की तरह इन पांचों refrigerator का सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जिसे आप बाद में चेकआउट कर सकते हैं। बट इन पांच refrigerator के बारे में जानने से पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने जा रहा हूँ, जिन्हें आपको बहुत ध्यान से सुनना है और समझना है, ताकि आप अपने यूजेज और रिक्वायरमेंट के हिसाब से परफेक्ट refrigerator खरीद सके। तो सबसे पहले जानते हैं कि refrigerator कितने टाइप्स के आते हैं और इनमें से हमें कौन सा लेना चाहिए। तो जैसा कि refrigerator single door, double door, triple door और साइड बाय साइड में आते हैं, जिनके मेजर डिफरेंसेस आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। बट इनमें से सबसे बड़ा डिफरेंस ये है कि सिंगल डोर वाले refrigerator में डायरेक्ट कूल टेक्नोलॉजी और बाकी मॉडल्स में फ्रोस्ट फ्री टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। मतलब डायरेक्ट कूल में होता यह है कि आप जब भी फ्रीज़र में कोई आइसक्रीम या आइस क्यूब वगैरह रखते हैं तो इनके साथ साथ पूरे फ्रीज़र वॉल पे भी बर्फ़ जमने लगता है, जिसे आपको हर हफ्ते मैनुअली हटाना पड़ता है। बट फ्रोस्ट फ्री टेक्नोलॉजी में जो भी चीज़ें आप फ्रीज़र में रख रहे हैं तो सिर्फ उन्हीं चीज़ों को आइस में कन्वर्ट करता है और पूरे refrigerator में कहीं भी आइस जमा हुआ नहीं दिखता, विच इज़ गुड. तो यहाँ पे आप अपने यूजेज और रिक्वायरमेंट के हिसाब से उतने डोर वाला refrigerator सेलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है बजट। जब मैं स्मार्टफोन्स का कोई वीडियोस बनाता हूं तो मैं लोगों को हमेशा यही रिकमेंड करता हूं कि आप अपने बजट को ज़्यादा इंक्रीज़ ना करें, क्योंकि एक से दो साल में लोग चेंज करते रहते हैं मोबाइल फ़ोन। बट refrigerator के साथ ऐसा नहीं होता, क्योंकि ये एक लॉन्ग टाइम इन्वेस्टमेंट होता है। तो यहाँ पे हो सके तो अपने बजट को थोड़ा ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट, हमें कितने कैपेसिटी वाला refrigerator लेना चाहिए, तो ये टोटली डिपेंड करता है आपके फैमिली मेम्बर और यूजेस पे। मतलब अगर आपके फैमिली में दो से चार मेंबर है तब आपको डेढ़ सौ से दो सौ लीटर तक का refrigerator ले सकते हैं। अगर चार से छः मेंबर है तो एक सौ नब्बे से दो सौ साठ लीटर तक का refrigerator ले सकते हैं। बट अगर आप refrigerator प्रोफेशनल यूजेस के लिए लेना चाहते हैं, मतलब अगर आपका कोई रेस्टोरेंट या शॉप वगैरह है, तब आपको तीन सौ से पाँच सौ लीटर तक का refrigerator लेना पड़ेगा। इन्वर्टर और नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी में से हमें कौन सा लेना चाहिए, तो यहाँ पे आपको हमेशा इन्वर्टर कंप्रेसर वाला ही refrigerator लेना है, क्योंकि इसमें टेम्परेचर के हिसाब से कूलिंग एडजस्ट होता रहता है, जिससे कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है और नॉइज़ लेवल भी इसका काफ़ी कम होता है। लेकिन नॉन इन्वर्टर कंप्रेसर एक फिक्स स्पीड में चलता रहता है, जिससे ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है, जिससे इलेक्ट्रिसिटी बिल भी ज़्यादा आता है। नेक्स्ट आपको ये भी देखना है कि refrigerator और उसके कंप्रेसर पे ज़्यादा से ज़्यादा वारंटी होनी चाहिए, क्योंकि जितनी लॉन्ग वारंटी होगी समझो उसकी बिल्ड क्वालिटी और परफॉर्मेंस उतनी बेटर होगी। लास्टली और मोस्ट इंपॉर्टेंट कि हमें refrigerator ऑनलाइन लेना चाहिए या ऑफलाइन। तो आप इसे ऑनलाइन या ऑफलाइन कहीं भी परचेस कर सकते हैं, बट सेम मॉडल पे अगर आपको अच्छी डिस्काउंट मिल रही है तो आप इसे ऑनलाइन बाय कर सकते हैं। और Amazon खुद का ही डिलीवरी सर्विस प्रोवाइड कराता है, जो लार्ज प्रोडक्ट को भी काफ़ी सेफली डिलीवर करता है।
ओके सो इन्हीं सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को ध्यान में रख के मैं five best of best refrigerator का रिव्यू करने जा रहा हूँ। बट उससे पहले आपको वीडियो यहाँ तक थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फाइव पर आता है Samsung single door refrigerator. Samsung के ये सबसे बेस्ट सिंगल डोर refrigerator है जो 2023 मॉडल के साथ आता है। 189 लीटर कैपेसिटी है इसका, जो दो से चार मेंबर के लिए सूटेबल है। इन्वर्टर कंप्रेसर और फाइव स्टार रेटिंग के साथ आता है, जिससे ये सिर्फ 131 यूनिट कंज्यूम करता है per year. Stabiliser free operation के साथ आता है, मतलब आपको अलग से कोई भी स्टेबलाइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये 100 से 300 वोल्टेज फ्लक्चुएशन पे परफेक्ट वर्क करता है। जिसका बेनिफिट ये है कि लाइट जाने के बाद ये होम इन्वर्टर से भी चलने लगता है बिना कोई दिक्कत के। इनर स्टोरेज की बात करूँ तो इसमें जितने भी शेल्फ्स दिए गए हैं वो सभी टफ एंड ग्लास का बना है, जो 175 केजी तक का वेट कैरी कर सकता है। लार्ज बोतल स्पेस मिल जाता है ताकि दो लीटर तक के बोतल भी इसमें रख सकते हैं। और साथ ही बेस स्टैंड ड्रॉवर भी दिया गया है, जिसमें आप कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें भी इसमें रख सकते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जितने भी सिंगल डोर refrigerator होते हैं वो सभी डायरेक्ट कूल टेक्नोलॉजी के साथ आते हैं, जिससे फ्रीज़र वॉल पे भी आइस जमने लगता है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि आप इस डिफ्रोस्ट बटन को प्रेस करके सारा आइस पिघला सकते हैं दस मिनट में, जिसका सारा पानी वाटर ट्रे में कलेक्ट हो जाता है, विच इज़ गुड. प्राइस की बात करूँ तो ये सोलह से सत्रह हज़ार के आसपास मिल जाएगा और सैमसंग इस मॉडल पे एक साल की प्रोडक्ट की वारंटी और 20 साल कंप्रेसर की वारंटी देती है। इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी मैंने नोट डाउन किए हैं, जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। और इस refrigerator का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप इसका ऑफर प्राइस भी जान सकते हैं और इसे परचेज भी कर सकते हैं। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर फोर पर आता है LG single door refrigerator. आगे मैं कुछ double door triple door refrigerator का भी रिव्यू करने वाला हूं, सो इस वीडियो में बने रहें। तो अगर आपको सिंगल डोर refrigerator में लॉन्ग लास्टिंग वाला refrigerator लेना है जिसमें फास्ट कूलिंग भी देखने को मिले, तो एलजी के इस मॉडल को ले सकते हैं और ये भी 2023 मॉडल है। इसके फीचर्स की बात करूं तो ये भी इन्वर्टर कंप्रेसर टेक्नोलॉजी के साथ आता है, five star rating, stabiliser free operation, direct cool technology, ice defrost button और मॉइस्ट एंड फ्रेश टेक्नोलॉजी मिल जाता है, जिससे वेजिटेबल फ्रूट्स वगैरह पर कोई बैक्टीरिया और स्मेल वगैरह नहीं आता। इनर स्टोरेज की बात करूं तो इसमें भी टफ एंड ग्लास के शेल्फ्स लगे हैं, लार्ज बोतल स्पेस मिल जाता है, आइस ट्रे, एक ट्रे, लार्ज वेजिटेबल बॉक्स के साथ आता है, बेस्ट स्टैंड ड्रॉवर भी दिया गया है और इसके फ्रीजर में काफ़ी फास्ट आइस क्यूब बनता है बाकी मॉडल्स के मुकाबले। एलजी का ये मॉडल एक सौ पचासी, एक सौ नब्बे, दो सौ पाँच और 224 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनके price, star rating, power consumption वगैरह स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। एलजी इस मॉडल पे एक साल की प्रोडक्ट की वारंटी और 10 साल कंप्रेसर की वारंटी देती है। इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके।
और इस refrigerator का भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर तीन पर आता है, ये भी एलजी का but double door refrigerator. LG का ये double door refrigerator frost free technology के साथ आता है और इसका डिज़ाइन भी काफ़ी प्रीमियम है, जिसका पूरा बॉडी स्टील का बना है जो शॉक प्रूफ है। इसमें भी टफ एंड ग्लास के शेल्फ्स मिल जाते हैं, लार्ज वेजिटेबल बॉक्स, लार्ज बोतल भी रख सकते हैं, आइस ट्रे, एक ट्रे मिल जाता है और इसमें काफ़ी सारे मल्टी एयर फ्लो मिल जाते हैं जिससे फूड्स में स्मेल नहीं आता है। ये भी inverter compressor stabiliser free operation के साथ आता है और साथ इसमें एक स्पेशल फीचर दिया गया है जो है डोर कूलिंग। मतलब डोर के पास जितने भी बोटल्स वगैरह रखे होते हैं उसे चिल्ड रखने के लिए अलग से कूलिंग इफेक्ट दिया गया है। एलजी का ये मॉडल 240, 242, 308 और 360 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनके डिटेल्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। कंपनी इस प्रोडक्ट पर एक साल की वारंटी देती है और इसके कंप्रेसर पे 10 साल की वारंटी देती है। इसके भी कुछ प्रोज एंड कॉन्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं और इसका भी सबसे लोवेस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो मेरे लिस्ट में नंबर टू पर आता है सैमसंग डबल डोर refrigerator. अगर आप डबल डोर में एक कन्वर्टेबल फीचर वाला refrigerator लेना चाहते हो तो सैमसंग के इस मॉडल को कंसीडर कर सकते हैं। कन्वर्टेबल फीचर के काफ़ी सारे बेनिफिट है, जैसे कि हम सभी जानते हैं कि ऊपर वाला फ्रीजर का सेक्शन होता है और नीचे वाला फ्रीज का सेक्शन होता है। बट सपोज नीचे वाला फ्रीज का सेक्शन जब फुल हो जाता है तो हमें और ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत पड़ती है, तब आप ऊपर वाले फ्रीजर के सेक्शन को भी फ्रीज में कन्वर्ट कर सकते हैं इस बटन को तीन सेकंड प्रेस करके। और साथ ही अगर आपको फास्ट कूलिंग चाहिए तो इनके कूलिंग टेम्परेचर भी एडजस्ट कर सकते हैं अपने यूजेज के हिसाब से। ये refrigerator भी स्टेनलेस स्टील का बना है, जिसका डिज़ाइन भी काफ़ी प्रीमियम है, जो एक अलग ही लुक देता है आपके रूम या किचन में। और बाकी इसमें भी सेम ही फीचर देखने को मिलता है जो अभी थोड़ी देर पहले हमने एलजी के डबल डोर refrigerator में देखा था। जैसे ये भी इन्वर्टर कंप्रेसर के साथ आता है, frost free technology, stabiliser free operation और फ्रिज के अंदर टफ एंड ग्लास के shelves, large bottle space, large vegetable box, ice tray, egg tray वगैरह मिल जाता है। सैमसंग का ये मॉडल 236, 256, 301, 322, 336 और 385 लीटर में अवेलेबल है, जिनके डिटेल्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। सैमसंग के इस प्रोडक्ट पे एक साल की वारंटी मिलती है और 20 साल कंप्रेसर की वारंटी मिलती है। इसके कुछ प्रोज एंड कॉन्स भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके, और इसके सभी कैपेसिटी का मॉडल का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ओके सो फाइनली मेरे लिस्ट में नंबर वन पर आता है वर्लपूल का ट्रिपल डोर refrigerator. ये एक ऐसा refrigerator है जिसका प्राइस डबल डोर से भी कम है और वर्लपूल क्लेम करता है कि ये refrigerator एक लार्ज सीएफएल बल्ब से भी कम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करता है। इसलिए इस refrigerator पे काफ़ी अच्छी कस्टमर रेटिंग मिली है, जिससे पता चलता है कि ये refrigerator लोगों की रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर रहा है। तो सबसे पहले इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूं तो ये जर्मन स्टील का बना है, जिसके टॉप पे फ्रीजर का सेक्शन मिल जाता है, मिडिल में फ्रीज का सेक्शन मिल जाता है और बॉटम में extra large vegetable and fruit का सेक्शन मिल जाता है। और इसमें भी टफ एंड ग्लास के shelves, large bottle space, ice tray, ice cream tray, एक ट्रे वगैरह मिल जाता है। इसके फ्रीज़र और फ्रीज सेक्शन में टेम्परेचर कंट्रोल भी मिल जाता है ताकि जो भी चीज़ें आप इनमें रख रहे हैं उसके हिसाब से भी टेम्परेचर सेट कर सकते हैं। ये फ्रोस्ट फ्री टेक्नोलॉजी और स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ आता है और इसमें नो अड्योर मिक्सिंग फीचर मिल जाता है, जिससे फ्रीज में जितने भी फूड्स या नॉनवेज वगैरह रखे रहते हैं उसके स्मेल एक दूसरे से मिक्स नहीं होते, विच इज़ गुड. ये मॉडल 240, 260, 300 और 330 लीटर कैपेसिटी में अवेलेबल है, जिनके डिटेल आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। व्हर्लपूल इस refrigerator पे एक साल की वारंटी देती है और कंप्रेसर पे 10 साल की वारंटी देती है। और इसके भी कुछ प्रोज एंड कॉन्स आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस वीडियो को पॉज करके। और हाँ गाइस, सभी refrigerator का सबसे लोएस्ट प्राइस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो एक बार इनका प्राइस जरूर चेकआउट करें क्योंकि वेबसाइट पे इन पे अच्छी अच्छी सेल चलती ही रहती है। सो आई होप refrigerator से रिलेटेड जो भी आपका डाउट था वो क्लियर हो गया होगा, बट फिर भी कोई सवाल या कन्फ्यूजन हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर दो, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। और इस चैनल पे हमेशा मैं इसी तरह का डिटेल वीडियोस लाता रहता हूं, तो ऐसे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब रखें क्योंकि फ्यूचर में हमेशा काम ही आएगी। Thanks for watching guys, have a nice day.